नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand बंद की पूर्व संध्या पर निकला मशाल जुलूस, 11 छात्र नेताओं को नोटिस। 60-40 नियोजन नीति के विरोध में झारखंड स्टेट स्टूडेंट यूनियन की ओर से बुलाए गए दो दिवसीय Jharkhand बंद 10 और 11 जून 2023 को है। बता दें, Jharkhand बंद की पूर्व संध्या पर छात्र नेताओं ने मशाल जुलूस निकाला। इस दौरान इस बंद को सफल बनाने की अपील की गई। वहीं Jharkhand बंद को देखते हुए पुलिस मुख्यालय ने सभी जिलों को अलर्ट किया है। इधर सदर कोर्ट ने छात्र नेता देवेंद्र नाथ महतो सहित 11 छात्र नेताओं के खिलाफ नोटिस भी जारी कर दिया है। Jharkhand बंद की पूर्व संध्या पर छात्र नेताओं ने राजधानी के जयपाल सिंह मुंडा स्टेडियम से मशाल जुलूस की शुरुआत की। यह जुलूस अल्बर्ट एका चौक पहुंचा। इस दौरान छात्र नेताओं ने दो दिवसीय बंदी को सफल बनाने में सभी से सहयोग की अपील की है। जेएसएसयू के प्रमुख देवेंद्र नाथ महतो ने कहा है कि यह बंद 60-40 नियोजन नीति के खिलाफ बुलाई गई है। आवश्यक मेडिकल सेवाओं को इस बंद से मुक्त रखा गया है। Jharkhand में शुक्रवार को लू चलने से लोगों की बेचैनी बढ़ गई है। Ranchi समेत राज्य के विभिन्न हिस्सों में गर्म हवाओं के साथ सूर्य की तपिश झुलसा रही है। शुक्रवार को संथाल इलाके में हालात ज़्यादा खराब रहे। गोड्डा सबसे गर्म शहर रहा। यहाँ अधिकतम तापमान चौवालीस पॉइंट एक डिग्री तक रहा, जबकि Ranchi का अधिकतम तापमान उनचालीस पॉइंट सात डिग्री दर्ज किया गया। वहीं जमशेदपुर और मेदिनीनगर का अधिकतम तापमान तैंतालीस पॉइंट चार डिग्री पर रहा। मौसम विभाग के अनुसार 12 जून तक राज्य के कई इलाकों में लू चलने के आसार हैं। मौसम विभाग के अनुसार गोड्डा में न्यूनतम तापमान भी 30 डिग्री को पार कर गया है। इससे रात में उमस की गर्मी सता रही है। आने वाले तीन दिनों तक इसका रुख Jharkhand की ओर रहेगा। इसके बाद मौसम में आंशिक बादल छाने की संभावना है। इस दौरान अधिकतम तापमान में बड़ा बदलाव होने की संभावना की कम है। मौसम विभाग के अनुसार 11 से 13 जून के दौरान संथाल में मौसम बदल सकता है। Jharkhand बंद को लेकर Ranchi पुलिस अलर्ट, 1500 जवान तैनात। 60-40 नियोजन नीति का विरोध अब जोर पकड़ रहा है। छात्र संगठनों के द्वारा बुलाए गए बंद को लेकर Ranchi पुलिस पूरी तरह से अलर्ट मोड में आ गई है। विभिन्न छात्र संगठनों ने नियोजन नीति के विरोध में 10 और 11 जून को Jharkhand बंद का ऐलान किया है। बंद से निपटने के लिए राजधानी Ranchi में 1500 से ज़्यादा जवानों की तैनाती की गई है। बता दें, राज्य भर के छात्र संगठनों ने नियोजन नीति के विरोध में अपना आंदोलन को और तेज कर दिया है। 10 जून को छात्रों ने बंद का ऐलान किया है। इसको लेकर Ranchi पुलिस पूरी तरह से अलर्ट मोड में है। मुख्यमंत्री आवास और उसके आसपास इलाके में सुरक्षा का पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। सुरक्षा के मद्देनजर शहर भर में 1500 फोर्स की तैनाती की गई है। इसमें जिला पुलिस के साथ आईआरबी और रैफ के अलावा Jharkhand जगुआर के जवान शामिल रहेंगे। इसके अलावा सीसीटीवी कैमरा और ड्रोन कैमरे से भी शहर की निगरानी की जाएगी। Ranchi एसएसपी किशोर कौशल ने बताया है कि बंद को लेकर शहर के सभी डीएसपी और थानेदार को सतर्क किया गया है।
छात्रों के Jharkhand बंद का लोबिन हेम्ब्रम का समर्थन। झारखंड मुक्ति मोर्चा के विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने छात्र आंदोलनकारियों के 10 और 11 जून के Jharkhand बंद को समर्थन देने की घोषणा की है। उन्होंने कहा है कि जरूरत पड़ने पर वे इनके समर्थन में सड़क पर भी उतरेंगे। शुक्रवार को अपनी आवास में प्रेस वार्ता को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा है कि भगवान बिरसा मुंडा की पुण्यतिथि पर तमाम नेता उनकी प्रतिमा पर श्रद्धांजलि दे रहे हैं, लेकिन उनके सपनों को भूल गए हैं। आज उनके वंशजों के पास कोई भी खतियानी जमीन नहीं है, लेकिन सरकार को इसकी परवाह ही नहीं है। सीएनटी और एसपीटी एक्ट भगवान बिरसा के ही आंदोलन का नतीजा है, लेकिन उसी का उल्लंघन हो रहा है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा था कि सीएनटी और एसपीटी एक्ट का सख्ती से पालन होगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। लोबिन हेम्ब्रम ने कहा है कि यह विडंबना है कि तृतीय और चतुर्थ श्रेणी की नौकरी के लिए भी स्थानीय लोगों को संघर्ष करना पड़ रहा है। Jharkhand में इक्यावन हजार से ज़्यादा चापाकल खराब। Jharkhand में भीषण गर्मी के बीच इक्यावन हजार से ज़्यादा चापाकल खराब पड़े हुए हैं। लोग पीने के पानी के लिए भटकने को मजबूर हैं। राज्य सरकार के आंकड़े के मुताबिक 20 जिलों के 24 पेयजल प्रमंडल में यह समस्या विकट है। अकेले Ranchi जिले में चार हज़ार से ज़्यादा चापाकल खराब है। वहीं मेदिनीनगर में बत्तीस सौ के लगभग चापाकल खराब हैं, जहां शहर कई मोहल्लों में लोग पानी के लिए त्राही त्राही कर रहे हैं। वहीं संथाल परगना के सभी जिलों में खराब चापाकलों की संख्या ज़्यादा है, जबकि Jharkhand में गर्मी चरम पर है। पिछले साल खरीफ की खेती के समय कम बारिश हुई, जिस कारण जलस्तर पहले से ही नीचे चला गया। पेयजल एवं स्वच्छता विभाग को यह पता था कि वर्ष 2022 में अति कम वर्षा हुई है, फलस्वरूप जलस्तर नीचे जाना स्वाभाविक था। राज्य के अंदर पानी का स्तर नीचे जाने का मतलब जल संकट का गहराना है। वंदे भारत ट्रेन का 12 जून को ट्रायल रन संभव। Ranchi से पटना के बीच प्रस्तावित वंदे भारत एक्सप्रेस के परिचालन का इंतजार अब खत्म होने वाला है। इस ट्रेन का 12 जून को ट्रायल रन होगा। इस दौरान अगर कोई तकनीकी समस्या नहीं हुई तो जल्द नियमित परिचालन शुरू हो जाएगा। ट्रायल सफल होने पर इसका भव्य उद्घाटन समारोह होगा। उम्मीद है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हरी झंडी दिखाकर इसका उद्घाटन करेंगे। ट्रेन का उद्घाटन राजेंद्र नगर पटना में होगा, क्योंकि ट्रेन के मेंटेनेंस की जिम्मेदारी भी ईस्ट सेंट्रल रेलवे को दी गई है। बता दें, वंदे भारत के ट्रायल के लिए जो टाइम टेबल जारी किया गया है उसके अनुसार पटना से यह ट्रेन सुबह छः बजकर पचपन मिनट पर खुलेगी। यहाँ से यह ट्रेन ग्यारह बजकर तीस मिनट पर बरखा खाना पहुँचेगी और ग्यारह बजकर पैंतीस मिनट पर रवाना होगी। वहीं Ranchi में यह दोपहर एक बजे पहुंचेगी। Ranchi से यह ट्रेन पुनः दोपहर दो बजकर बीस मिनट से पटना के लिए खुलेगी। Jharkhand में मानव तस्करी, सात सौ अड़सठ नाबालिग का नहीं चला पता। Jharkhand के विभिन्न जिलों से लापता होने के बाद 18 वर्ष से कम उम्र के सात सौ अड़सठ नाबालिग लड़का और लड़की ट्रेसलेस हो गए हैं। यह आंकड़ा वर्ष 2015 से लेकर 2022 के अंत तक का है।
इस दौरान राज्य के विभिन्न जिलों से सैंतालीस सौ पैंसठ नाबालिग लापता हुए थे। इनके लापता होने के संबंध में पुलिस के पास शिकायत भी पहुँची थी, लेकिन उनमें से उक्त आठ वर्षों के दौरान उनचालीस सौ संतानवे लोग बरामद किए गए, जबकि सात सौ अड़सठ लोग लापता ही रह गए, जिनके बारे में कोई सुराग ही नहीं मिला। पुलिस के आंकड़े के मुताबिक राज्य में प्रत्येक साल कभी 500 से अधिक तो कभी 400 से अधिक नाबालिग लापता होते हैं, लेकिन प्रत्येक साल 80 और कभी-कभी 100 से ज़्यादा नाबालिग ट्रेसलेस रह जाते हैं। Cm Hemant ने अंडमान निकोबार प्रवास के दौरान झारखंड के आदिवासी मूलवासियों को दिया भरोसा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के अंडमान निकोबार प्रवास के दौरान उनसे शुक्रवार को वहां रह रहे झारखंड के आदिवासियों मूलवासियों के एक प्रतिनिधिमंडल ने मुलाकात की। उन्होंने मुख्यमंत्री को अंडमान निकोबार द्वीप समूह में रोजगार और अन्य विषयों से संबंधित अनुभवों को साझा किया। उन्होंने मुख्यमंत्री को बताया कि कई दशकों से झारखंड के अलग अलग क्षेत्रों से श्रमिक यहाँ मजदूरी करने आते रहे हैं। इनमें से कई अंडमान और निकोबार प्रशासन के पुनर्वास योजना के तहत यहाँ बस भी चुके हैं। इनमें से अधिकतर श्रमिक निर्माण कार्य से जुड़े हुए हैं। एमजीएम मेडिकल कॉलेज कंप्यूटर खरीद घोटाले में तेरह आरोपियों से होगी सड़सठ लाख की वसूली। राज्य के मेडिकल कॉलेजों में कंप्यूटर खरीद तथा अन्य वित्तीय गड़बड़ी में शामिल अधिकारियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करते हुए स्वास्थ्य विभाग ने उनसे घोटाले की पूरी राशि वसूलने का आदेश दिया है। जमशेदपुर के एमजीएम मेडिकल कॉलेज में कंप्यूटर खरीद में सड़सठ पॉइंट नौ दो लाख रुपए की गड़बड़ी की गई। आरोप है कि अधिकारियों ने बाजार दर से अधिक मूल्य पर कंप्यूटर और अन्य सामग्री की खरीद की है। अब विभाग ने क्रय समिति में शामिल तेरह अधिकारियों से इस राशि को वसूलने का आदेश जारी कर दिया है। झारखंडी श्रमिकों के लिए दस राज्यों से होंगे द्विपक्षीय समझौते। झारखंड सरकार उन दस प्रमुख राज्यों के साथ द्विपक्षीय समझौते करेगी जहां प्रदेश के सर्वाधिक श्रमिक कामकाज की तलाश में जाते हैं। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने अंडमान निकोबार प्रवास के दौरान मिलने आए झारखंड के आदिवासी मूलवासी समाज के प्रतिनिधिमंडल को यह जानकारी दी है। इसके तहत महाराष्ट्र, केरल, गुजरात, कर्नाटक, दिल्ली, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, तेलंगाना एवं तमिलनाडु से समझौता होंगे। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने अपने प्रवास के दौरान अंडमान निकोबार के lieutenant governor admiral DK Joshi से राजनिवास में शिष्टाचार मुलाकात की। मुख्यमंत्री ने प्रतिनिधिमंडल को बताया है कि प्रवासी श्रमिकों के हित में राज्य सरकार कई कल्याणकारी योजनाएं चला रही है। झारखंड में पानी को लेकर छुआछूत मामले की जांच। Ranchi जिले के सिली प्रखंड की बड़ा चागड़ू पंचायत के अडाल नवाडीह गांव में पानी को लेकर छुआछूत मामले की जांच की गई। अधिकारियों की टीम ने गांव में जाकर पूछताछ की और मामले की जानकारी ली। पेयजल किल्लत को देखते हुए गांव में बोरिंग करा दी गई है। खराब पड़े चापाकल की मरम्मत भी करा दी गई है। आपको बता दें कि नवाडीह गांव में कुल नौ टोले हैं, जिसमें लगभग तीन सौ सत्तर परिवार रहते हैं। महतो, मुंडा, लोहरा, प्रमाणिक, महली, मुखियार इत्यादि सामाजिक समूह के लोग निवास करते हैं। घटना के समय तक सभी लोग आपसी मेल जोल के साथ साथ रहते आए हैं एवं सभी तरह के सामाजिक सांस्कृतिक कार्यक्रमों में सामूहिक रूप से सहभागी होते आए हैं। चट्टानी टोली में तीन लोहरा परिवार के लोग रहते हैं।
झारखंड के उत्कृष्ट विद्यालयों में 12 जून से दाखिला। झारखंड के उत्कृष्ट विद्यालयों में नामांकन के लिए चयनित छात्रों की सूची जारी कर दी गई है। सभी स्कूलों में मेरिट लिस्ट में शामिल बच्चों का नाम प्रकाशित कर दिया गया। नामांकन की प्रक्रिया 12 जून से प्रारंभ हो जाएगी। राज्य के अस्सी उत्कृष्ट विद्यालयों में सीबीएसई की तर्ज पर बच्चों को शिक्षा दी जानी है। कुछ दिन पहले ही Cm Hemant सोरेन ने इसका उद्घाटन किया था। इन विद्यालयों को हर तरह की आधुनिक सुविधाओं से लैस किया गया है। बता दें, रांची जिले के पाँच स्कूलों को उत्कृष्ट विद्यालय में शामिल किया गया है, जिसमें राजधानी के टीवीएस उच्च विद्यालय जगन्नाथपुर शामिल हैं। अर्जुन मुंडा बोले, मुंडा का इतिहास और संस्कृति बहुत बड़ा। बिरसा मुंडा शहादत दिवस के मौके पर खूंटी के बिरसा कॉलेज बहुउद्देशीय भवन में आयोजित कार्यक्रम में केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने शिरकत की। इस मौके पर उन्होंने कहा है कि हमारा जीवन पद्धति ही जीवन का सूत्र है। हम आदि काल से हैं और हम आदि परंपरा को मानने वाले हैं, हमें इस पर गर्व करते हुए विचार करना चाहिए। केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने कहा है कि मुंडाओं का इतिहास और संस्कृति बहुत बड़ा रहा है, पर कई जगह लोग अपनी भाषा और संस्कृति को भूल रहे हैं। हमें इस पर विचार करना चाहिए। जल, जंगल, जमीन, भाषा और संस्कृति को बचाने के लिए चर्चा किया जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि भगवान बिरसा मुंडा ने अपने आंदोलन से हमें रास्ता दिखाया है, हमें उनके विचारों को नहीं भूलना चाहिए। बिरसा मुंडा के आंदोलन से आदिवासी को बचाए रखने के लिए सीएनटी एक्ट बना, जल, जंगल और जमीन को बचाए रखने के लिए वन अधिकार कानून भी बना है। बोरियो विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने हेमंत सरकार पर निकाली भड़ास। बोरियो विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने फिर विभिन्न मुद्दों को लेकर अपनी ही सरकार के खिलाफ आवाज़ बुलंद की है। बोरियो विधायक ने साठ चालीस नियोजन नीति, सीएनटी एसपीटी एक्ट सहित कई मुद्दों पर सरकार की कार्यशैली पर सवाल उठाया है। इस दौरान उन्होंने झारखंड बंद का समर्थन देने की भी घोषणा की है। बता दें, झारखंड मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय नेतृत्व के खिलाफ लगातार आग उगल रहे जेएमएम विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने फिर एक बार अपनी भड़ास मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के खिलाफ बयान देकर निकाली है। लोबिन हेम्ब्रम ने साठ चालीस नियोजन नीति के विरोध में शनिवार से दो दिवसीय झारखंड बंद का समर्थन करने की घोषणा की। वहीं पुरानी विधानसभा स्थित आवास में मीडिया से बातचीत में लोबिन हेम्ब्रम ने कहा है कि धरती अब्बा के वंशजों के नाम एक धूर भी खतियानी जमीन नहीं है। जिस बिरसा मुंडा के आंदोलन के बाद सीएनटी का कवच आदिवासियों और पिछड़ों को मिला, आज उनके वंशजों के नाम खतियानी जमीन नहीं होना दुखद है। गर्मी छुट्टी बढ़ाने की मांग। झारखंड पेरेंट्स एसोसिएशन ने झारखंड सरकार के शिक्षा सचिव के रवि कुमार से स्कूल की छुट्टी बढ़ाने की मांग की है। झारखंड पेरेंट्स एसोसिएशन के अध्यक्ष अजय राय ने बताया है कि पूरे राज्य के अंदर गर्मी चरम पर है, चाहे राजधानी रांची हो या लोहरदगा, धनबाद, बोकारो, जमशेदपुर, गिरिडीह, देवघर सहित अन्य जिला, सभी जगह पारा इतना चढ़ा हुआ है कि घर से निकल पाना आम लोगों के लिए मुश्किल हो रहा है। इन परिस्थितियों में छोटे बच्चों के ऊपर हीट वेव का क्या असर होगा, इसका सहज अनुमान लगाया जा सकता है। राज्य सरकार को चाहिए कि जब तक मानसून ब्रेक नहीं हो जाता तब तक स्कूल की छुट्टियां बढ़ा दी जाए, ताकि बच्चों को हीट वेव से बचाया जा सके। धन्यवाद।